डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार विद्यार सी मित्रो हूँ डॉक्टर दिवियस व्यास डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना चैतनी स्टूडियो माथी आप सर्वनू हार्दीक स्वागत करूछू विद्यार सी मित्रो आजे आपने पेपर एक एदले के इलेट्रोनिक मिडिया ना सात नमबर ना युनिट नो अभ्यास करवाना चीए युनिट साथ ए ब्रोडकास्टिंग एथिक्स ब्रोडकास्टिंग कोड अने ब्रोडकास्टिंग ने लगता चे काईदा हो छे एनी साथे संक्लायलो छे विद्यार सी मित्रो आपने इलेट्रोनिक मिडिया मा जानिये चीए के इलेट्रोनेक माध्यम, स्रावियक माध्यम होई, रेडियो जेवु होई, के पची टीवी नुँ माध्यम होई, ओडियो वीजियल, द्रस्य स्राविय होई, परन्तु एमा जे लोकोसुदी पहुँचवानू छे, ए आपणे ब्रोड कास्टिंग थुरू पहुँचवानू जे आरे इलेट्रोनेक मीडिया, रेडियो अने टीवी जेवा माध्यम छे, एमा आपणे वातन साम गरी नुँ अथ्वातो जे के मेसेज छे, अथ्वातो जे समाचार छे, अथ्वातो जे के आपनों कार्यकरम छे, एनुँ आपनों ब्रोड कास्टिंग प्रसारण आम प्रिंट मीडिया छे एनु जे लोकोसुदी पहुचवानू माध्यम छे प्रकासन छे जरे एलेट्रोनिक मीडिया छे एमा तमारे प्रसाराण करवानू छे ब्रोड कास्ट करवानू छे ब्रोड कास्टिंग ने लगता जे कई आचार साहिता छे एना जे कई एथिक्स सिद्धान तो मुल्यों छे अने जे कई आपड़ा देश ना काईदा कानून छे काईदा कानून नी जे कई कलम छे तो ए बद्धायनों अभ्यास आपणे आ युनीट मा करवाना छे विध्यार्थी मित्रो तमे जे आगामी समय मां ब्रोड कास्टर बनसो तमे जे रेडियो जर्नलिस्ट के टीवी जर्नलिस्ट बनसो त्यारे आ काईदा की अमुक समझ होवी खोब जरूरी छे कारण के आपणे जे देश मां रहिये छे एना काईदा थी आपणे सव बंधायला ची है आ संजोगों मां आपणे तमे एजा ब्रोड कास्टर तमारे कया कया सिद्धन तोनू पालान करवानू छे कई-कई आतार सहीता छे जेने तमे जे कही तमारो न्यू पालान करवानू छे एना एनी सासे रहिने आपणे आपणे जे पत्रकारत्वनू काम छे एक करवानू छे आम काईदानी जे समझ छे आचार सहीताने लगती समझ छे औने जे मुल्यों छे कारण के पत्रकारत्वनू खेत्र छे एक कई मात्रा एक साधा व्यावसाई नसी ए प्रकार ना मूल्यों नी जरूर पड़े छे एक अमुक सिध्धान तो साथे लहिने चालवानू छे कारण के आपने जानियें ची है के पत्रकारत्व ए लोकसाही राष्ट्र मां एक चौसो स्थम्ब गणाई छे त्यारे एनी केतली जवाबदारी छे मोट्टा भागना जे का पत्रकारत्व ने अभिवेक्ति नी आजादी ने जे दबावे एवा कोई काईदा आपना देश में न थी आएक आपड़ू मोटू सद्भाग्या छे आपड़ू जे भारत नू बंधारन छे डोक्टर बाबासाही आमबेड़कर अने आखी समीती ये बंधारन समीते आपड़ने बद्धा है ने जे कई अधीकारो प्राप्त थायां छे अने खासकर ने माध्यमों मने लगता छेए अधिकारो छे तो येनी सामें फरज पन छे जे आपने शाउथी पहला कि पत्रकारत्वाने लगता काईदा छहें। पच्छी काईदा नी सुझ ज़रूर तो ए आपणे स्लाइड दवारा समझी ये। आपना समाजमाप्तेम्णा से अगने ॐत्रादा अऊचे मोग्तेमिदा स्दर्वेदा और समाजम्स पर शाम्जवाज Dell स्वत्तम्स लृपनें कोट enjoy шthi महापारuses गरानी पर पोटा हां च्वार्स चे तो आ साध्वानू साधन न सी अदि अबिव्यक्ति प्रकास्टिं प्रसारण दौरा 4 घृतure सब्सक्राव सब्सक्राइब तमारे निभाववानी छे एटले आपड़े जोहिए तो एनू खुब महत्वा रहेलू छे तो मित्रो शाउथी पहला आपड़े जोहिए रोल एन रिस्पोन्सिबिलिटी ओफ मीडिया लो माध्यमने लगता जे काईदा चे एनी शू भूमीका चे एनू शू महत्वा छे तो सवुथी पहला तो आज इकाईदा वो जोहिए प्रकार ना चे एक पत्रकार ने मजबूत करे मीडिया हाउस ने मजबूत करे एनी जे की फरद बुल्ड शेट शेट और राश्ट्रहित्मा आने लोक हित्मा जे वस्तु चे, जनहित्मा जे वाद चे, ए पत्रकारने एमपावर करेचे, पत्रकारने शास्टपि पत्रकारने शेट, सक्ति करण करे शे के जे मीडिया पर्षन चे ए बिंदास पने कोई पन नी सेह सरम मा आविया विना जे साची वाद छे साची जानकारी शे साचु ग्नान चे ए लोकोशुदी पहुंचाडे मित्रों आजे की काईदा चे ए बंधारनिय पन चे और वैधानिक पन चे एल्ले कॉंस्टिटूशनल पन चे और स्टेट्यूटरी पन चे और ए दरेक प्रेशने पोता नी पोतानी अखबार छापपानी श्वतंत्रता आपे चे और जे अन्य माध्यमों चे इलेट्रोनिक जे मुक्तपणे प्रसान करिये जिए आपने करी शक्किये नाइए वीजू मित्रों जे आ अ कायदा चे ए मीडिया और राज्य राज्य काहिए के सरकार कहिए तो मीडिया औने राज्य मीडिया औने अमल्दार साही मीडिया औने न्यायितन्त्र लोकसाहीने बाकी आपेशे साथे साथे समाज औने व्यक्तिगत लोको साथे पन आ माध्यमों कई रीते जोडाँ से कई रीते जोडावानू छे औने एनी सुमर्यादा रह से ए बाबत पन आ काईदाने काणे निर्धारित थाई छे एले एरीते आ काईदानू खुब महत्व औने बहुती भूम्मीका रहेली छे मित्रो माध्यमों नी सामय पन केटला व्यक्तिगत संस्ता किया अथवा तो जेके अलग-अलग कचेरी छे विभागों छे एन्या प्रश्णों होई सके तो आज काईदा हो छे एमां अमुक पन छे जो कोई मीडिया हावुस जो कोई टीवी चैनल जो जो कोई रेडियो चैनल जो ए प्रकार नी जेने के वाए के काईदा की रीते इमां उल्लंगन ठतू होई कोई नू एमां हीत जोक मातू होई कोईना उपर बद्नामी ठती बद्नक्षी थती होई तो ए अमुक काईदा एवा पन छे कि तमें माध्यम सामे नी फरियादों छे ए पन तमें रजु करी शको छो खाज करें जे प्रेस काउंसिल एक्ट छे सिनेमेटोग्राफ एक्ट छे आमुक काईदा एवा छे कि माध्यम पन जो कईक अयोग्य छापे छे अन एथिकल छापे छे कईक असत्य छापे छे और इरादा पुर्वक कईक कोईनी बद्नामी करे छे तो एनी सामे पन रक्षन आ काईदाव आपे छे इटले मीडिया लो छे एक अखबार माटे एक कवच छे साथे साथे सामने नागरी को माटे पन मीडिया लो ठकी एमने नियाई मली सक्या छे अने में किदू एम आपना देश मां मित्रो आपना देश मां जे काईदा जे मोट्टा भागे मीडिया नी तरफेंड ना काईदा छे मीडिया नी कोनों वाज दबावी शकाशे नहीं एटले आपने एक इन जनरल आपने समझिये अवे मित्रों आपने बंधर्निये काईदा जोईए पर आपने अभिव्यक्ति नी आजादी मलेली छे एक अपना जी मुझभूत अधिकार हो छे जे कलम 12 लए अने 22 सुधीमा जे के आपने मुझभूत अधिकार मलेला छे एमा सवथी पहलो मुझभूत अधिकार जो होई अभिव्यक्ति नू तमने वानीनू स्वातंत्र मलेलू छे आ स्वातंत्र अन्यों जे तमने अधिकार मलेलो छे मुझभूत अधिकार छे एक कोई छिन्वी शके नहीं एटले ए सवथी बंदार्ण मा जे जोगवाय छे तो कोई पन अखवार ने आ जोगवाय ने कान अलगतिलाब नथी मलतो पन डेस ना धरेक नागरिकने जे अभिवेक्तिनी आजादी मलेली छे एज आजादी अकवार ने मलेली छे अन्या आजादीनों सवथी वदू उप् प्रसारण माध्यमों छे जे पत्रकारत्वानी करती न्यूस टेनल छे रेडियो छे एने आनों सवथी बंदू लाब मलतों होई छे मित्रों वीजो जे फंडामेंटरल राइट छे आर्टिकल ओगणीश नोज भाग छे ओगणीश एक जी ग तो एज तमने तमारों कोई पन सब्सक्राण माड़ें तमने मूक्ती आपें छे एकन वेप पत्रकारत्व ने मारें व्यावसाई बरनावूँ छे तो एक काइदा किये गुच्वन अत् Carry अन्य होटा नातकि कर दो न्य द्यकार नों भाग चे तमने तमारी पसंदगी नो व्यावसाय करवानी छूट चे आजादी चे एटले एपन एक बहु अगतियनों चे आर्टिकल 192 तो जे मित्रों वाणी अने अभिवेक्ति आजादी आपेली चे परन्तु ज्यारे आ स्वतंत्रता स्वतंत्रता मा फेरवाई जाए ज्यारे के योग्य वातों केवा मा आवे केटलीक वातों असत्य होई पन एने थोड़ू अलग रिते रजू करवा मा आवती होई तो एना उपर कंट्रोल करवा माटे आ आर्टिकल 192 रहेलो चे जे मा केटलाक अमुक संजोगों मा अभिवेक्ति ने आजादी ना नामे जो काई एकसट छे जे तमने पत्रकारत्व करवा माटे तमने एमा छूट आपे छे कारण के जयारे लोकसाही ना बाकी ना त्रोण स्तंभो आटलाब दा मज़िभूत छे तो एनी सामे उभारेवानी ताका छे ए तमने आर्टिकल प्रोटेक्शन पूरू पाड़े तो आम इत्रों कॉंसित्यूशनल लो नी वाद थाई अवे आपड़े मीडिया लो नी वाद करिये तो आपड़े इलेट्रोनिक मीडिया नू भनी राया ची परन्तु आपड़ा देश ना जे मीडिया ने लगता काईदा छे ए मुट्टा प्रिंट मीडिया ने लगता छे कारण के इलेट्रोनिक मीडिया तो पच्छी ना समय मा आवियू छेला दाइकाव मा आवियू अना विस्तार थायो जे पन जे मुख्या जे सरुवातमा काईदा बनिया जे ए मुट्टा भागे अकबार ने ध्यानमा राखी ने बैना छे अ मुख्य काईदाव मा एक तो जान्य वर्किंग जर्नलीस्ट एक्ट चे ये अ बर्किंग जर्नलीस्ट एक्ट ओगुणीषोईड पन्चावन मा अस्तितव मा अवियू हातो ब्रकिंग जर्नलीस्ट और अधर नूस्प्यैपर येंप्लो ए कंडिशन्स अब सर्वीस एण मिस्यलिनियस प्रोविजनस एक यहमा पत्रकारों नू शोशन ना थाए. पत्रकारों नी छटणी ना थाए जे पत्रकार कुल हीत मा जहन हीत मा लगतो हुइ तो एन पत्रकार ने कोई रिरेटी हेरांगती नव था एने नोक्री मांती काठी मुखव ए बद्धी केटलिक बाबतों चे एमांती आ जे काईदों चे रक्षन आपे छे बीजु जे ओगनेशु अठावन मां आज काईदानानु संधान मां बीजो जे काईदों आएवो एचे वर्किंग जर्नलिस्ट फिक्षे आज काईदों आवियो छे एना अधारे एक जोगवाए छे जे वेजीज बोर्ड नू रचना करवा मां आवे और वेज बोर्ड जे कई पगार धुरन ठरावे तो जे पब्लिकेशन हाउस छे एने पगार धुरन मुझब पत्रगारों ने पगार अने वीजु जे के पड़े त्रीजु काईदानी वाद करें तो निउस्पेपर प्राइस एन पेज एक्ट नैन्टी फिफ्टी सीक्स मां आवे लो परन्तु सुप्रीम कोट ने वुँ लागे लू के वाइले ओगने सुप्रीम कोट एने गेर बंधारनिय जाहर करेलो कारण के तमें प्राइस अने पेज ने ए बद्धाय मुद्धाव उभा करी अने क्या रही तमें अकबार ने दबवी सको नई एटले आजे एक्ट आएवो तो निउस्पेपर पब्लिक लाइबरेरी एक्ट ने चोप्पन मां आवेलो विजो चे प्रेस काउंचिल ओफ इंडिया एक्ट ए अत्यारे जे लागुचे ए ओगणीशन अठिय अत्यार नो लागुचे परन्तु ओरीजिनली आपने वाद करिये तो प्रेस काउंचिल ओफ इंडिया एक्ट ओगणीशन ने पांशांठ मां ए अस्तित्व मां आभियो मापदंडो नकी करवा माटे एक जे प्रेस काउंसिल ओफ इंडिया नी रचना करवा मावी हाथी ए उगणिशो पासाथ मा मुलभूत रीते आ काईदो अस्तितों मा आवेलो परन्तु आपडे देश मा जेरे कटोकटी लागू करवा मावी उगणिशो पंचोतेर पछी त्या इंडिया एक्ट लाविया ओगणिशो न अठियो तेर नो जे प्रेस काउंसिल ओफ इंडिया एक्ट छे त्यार आपड़ा देश मा लागू पड़े छे आ मोटा बागे मीडिया ने लगता काईदा छे प्रिंट ने लागू पड़े परन्तु एनी जोगवाई छे अन्या म काईदा नी वाद करी ए तो जे ब्रोड क्रास्तिंण लो छे तो एमा सिने मेटक गराफ video जे उगनिशने 52 मां अस्तित्व मां आवियो होतो, Contempt of the Court Act जे उगनिशने 51 मां अस्तित्व मां आवियो होतो, अने आ Contempt of Court छे, तो आ काईदो तो तमाम जे Media House छे एनने लागू पड़े छे बीजो छे जे Cable Television Network Regulation Act जे उगनिशने 55 मां आवियो, एटले मित्रो आपड़े जानिये छिए कि जे रे आपड़ा देशे आर्थिक रीते नवी नीती अपनावी, नवी आर्थिक नीती जे आपड़े बानु तानु मां आपड़े अम्मल मां लाविया, तो आ नीती पछी थाया, अने जे Cable Television अस्तित्म मां आवियो, तो एना उपर एक प्रकार नू नियंत्रण रहे, कोई नी मोनोपोली नव थाय, अने जे ग्रहाको काणके Cable ना ग्रहाको चे एने अन्याई नव थाय, ये बद्धी बाबतों नी ज्यान मां राखी, अने एक The Cable TV Network Regulation Act पंचाण रेडियो औने टीवी ने लागू पड़े छे, काणके रेडियो औने टीवी ए माध्यम हता, खासकरी ने आकासवाणी औने दूरदसना संदर्वे वाद करिये, तो एक सरकार हस्तक ना हता, परन्तु एक लोक्साही देश मां, जे आबे बो मुट्टा मीडिया हाउस हता, ए योग्या ना गणाई, आने जे के वाए के सरकार नू एना उपर एक हत्ती वधारे प्रेसर ना होई जोई है, आने एक स्वायत्ता होई जोई है, एले ए स्वायत्ता ना मुद्धे प्रसार भारती एक्ट ओगुनिसे अठ्थावन मा जेरे अटल बहरी बाजबे वड़ा प आवियो हतो, पाची Information Technology Act 2000 मा एपाण वड़ा प्रदान अटल बियरी वाजबेना कारियकाड मा लागु पाडवा मा आवियो हतो, कारण के जे रीटे computer अने internet नो विकास थाई रहो हतो, एटले Information Technology Act होओ देश मा बहु जरूरी हतो, ए 2000 मा अस्तित्व मा आवियो, एना पाची Right to Information Act, माहिती नो अधिकार, एपन सिधी रीते अकबार साथे संक्लायलो काईदो नथी, परन्तु, रीपोर्टर ने जे माहिती आसानी थी उपलब नसी शती, ए माहिती अधिकार अंतर्गत, ए माहिती मागी, और वीगतो सरकार पासे थी, सरकार नी विवीच कचेरियो, और म पांच मां अस्तितों मां अभ्योवतो, तो आ बदाए ब्रोड कास्टिंग ने लगता, आव काईदा हो छे, बीजा मित्रों जे काईदा हो छे, जे प्योर्ली ब्रोड कास्टिंग नथी, परन्तु, कोई पन मीडिया हाउस, एटले ए प्रकासन हाउस होए, के न्यूज पांच मांच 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 क्रिमिनल डिफेनेशन के सिविल डिफेनेशन ने लागू पड़े चे अन्य आजे डेफेमेशन चे डेफेमेशन एटले बदनक्सी तो बदनक्सी नो काईदो चे तो ज्यारे कोई मीडिया हाउस कोई व्यक्ति कोई संस्ता वीशे यहनी बदनक्सी थाए यहनी इमेज होई यहनु जे सामाजिक मोभो होई एमा नुक्सान जाए और आनी पहुंच ए प्रकार नुझेरे कंटेंट आपे अन्य कंटेंट मा जरे सत्य ना होई त्यारे व्यक्ति पोताना बचाव मा आ जोगवाई अंतर्गत कोई पन पत्रकार आने कोई पन मीडिया हाउस विरुद्ध डेफेमेशन नो केस करी सके चे बीजो एक जे काईदो छे कंटेंट ओफ कोट एक्ट उगणिशन एकको तेर मां आ काईदो अस्तित्व मां आभेलो कंटेंट ओफ कोट एटले कोट न सब चुडाइस हऊए केस एक शाली हो चे ऐमा को OHP ने प्रभावीत करवा मांटे अमूग प्रकार नी जो वीगदो च्पपां मा आवे अमूग प्रकार नियों आख वाल च्पपि अवे तो एनक आने जे चुकादो छे जे असील चे वाधी प्रदी वादी छे तो ये ना उपर वकिलों उपर जे असर थाए तो ए असर नहीं था एकले एक ओ तर्शहित ता ना भाग रुपे उट केवाई छे कि जे बाबत कॉट्मा होई कोट्ना आधेस आधिन होई कोट्ना चुकादो आववा टिपन करवानी नथी कारण के आ खून आ विक्तिया कर यू छे तो एने ज कर यू छे के नथी कर यू अन्या खून करवा बदले एने सू सजा मलवी जुए तो एनो जे चुकादो छे ए कोटे आप पानों छे अकबार मा एने लगती चर्चा करवानों कोई मतलब नथी एतले कंटेम्ट ओफ कोट एक्ट महत्वा पून छे कोट नी कोई पन रिते अउमान न थवी जुए कारण के आपने जे जोई हुझे के जे त्रोन स्तंभों छे तो एमां एक महत्वा पून स्तंभ कोट छे औने कोट ना चुकादानू पन एक घत्थी वधारे विशले सान अने ए काईदा उपर लोको नो विश्वास छे एक तूटवो न जोई है एटले कंटम्ट ओफ कोट बहु अगत्या नो पत्रकार तरीके बहु समझवा जेवो अने एने ध्यानमा राखवा जेवो एक काईदो छे बीजो जे काईदो छे एक कौपी राइट एक्ट कौपी राइट एटले तम्हें कोईनी सामगरी छे कोईनी वातन सामगरी लखान छे एनी कौपी करी शको नहीं काण के जे लखान छे सहीत्य छे पुस्तक छे तो यह जेते व्यक्ति नि बहुदिक संपदा छे कोपी करो तो एक प्रकाना विज्यूल अवेलेबल होई एक न्यूस चैनल पासे तो एक टेक्नलोजी ने मदद थी एक विज्यूल ने तमारा मां डाउनलोड करी अने तम्हें प्रसाइब तो आज ये कॉपी रैट एक्ट संदर भे अजे संकड़ायली वाद छे तो एक पत्रकार तरीक है कॉपी रैट एक्ट ध्यान डाकवानुँचे के तम्हें जे कंटेंट लाओ औरीजनल तम्हारी होवी जोए क्यांक ठीक कॉपी करें ली नव होवी जोए अने जो तम्हें भारत आजात थायू एक पहला नो काईदों छे जे ऑफिशल सिक्रेट एक्ट कहें जेमा ऑफिशल सिक्रेट एक्ट अंतर्गत अनेक एभी बाबत छे के जे तमने महीती सरकार आपती नथी ए महीती एक गोपनी याताना आपणाई खबर छे के जेरे कोई नवा मंत्री अथ अफद लेवडावाम आवेशे काण के केटलीक बात छे ए जरूरी होईचे के जे गोपनी रहे लोग जन हीतमा पन होईचे एटले आ एक काईदों छे ओफिशल सिक्रेट एक्ट अलबत आपने महीती अधिकार आविया पाची घणी बधी बाबतों छे एमा एनी जानकरी आ आपपामा आवेशे चाता पन केटलीक समय दन्सिल माहीती छे ए जाहर करवामा आवती नथी एले एनो पन आपनने अंदाज हो जुए इंडियान पिनल कोड नी कलमो के कोड ओफ क्रिमिनल प्रोसीजर आ बधी कलमो पन पत्रकारत्वना खुब ध्यानमा राखवा जेवी छ बिजु इंडियन टेलिग्राफ्ट एक्ट जे अधर्शो पंचासी नो छे जेनो अवे बहु एनू महत्वना थी पन एक मीडिया नी वात आवे एक संदेशा विहवार नी कम्मिनिकेशन ना ख्षत्र नी वात आवे एक आईदो पन आपने ज्यानमा लेवो जो इंडियन प रहस्चिय में इवधियू करे छे तो एमा एने लगती जाहर खबर छे नहीं आप पानी डवावनी जाहर खबर तमें न करी शेको कांके डवा डॉक्टर प्रिस्क्रेप करे एद लेवा नी शे तो ए अन्ने मेजिक रेमेडी आपड़े रहस्चिय ना नामे चमत कारना नाम चिल्डरन एक्ट चे उगणिशो साइट नो के बालको नो तमें अमुक प्रकारे उप्योग न करी शेको एदले खासकें सीनेमा ने दरस्टी आने बीचा बधायमा आ काईदो बहु लागू पड़े छे इंडिशन्ट रीप्रेजेंटेशन ओफ वुमन प्रिवेंशन एक् कारे यूज न करी सको कारण के यहना थी यहना महिलाव प्रत्य नो आदर छे यह भंग थतो वई चे यंग पर्शन हामफुल पब्लिकेशन एक्ट रीप्रेजेंटेशन ओफ पीपल एक्ट अने प्रोटेक्शन ओफ सिविल राइट एक्ट ओगणिशो पंचावन तो आ खूब जरूरी छे एटले आपड़े हजी एथिक्स अने कोड ओफ कंड़क्ट ना जे मुद्दा हो छे आपड़े बीजा लेक्चर मां बीजा वीडियो लेक्चर मां लेशू परन्तु आ जे मुल्भूत काईदा हो छे एनू एक सामन्य ग्नान तमार आमां हूँ खूब ज जे नू तमारे पालन करवानू छे कोई रित्या काईदानू उलंगन न थाए अने छता तमें सत्यने बाहर लाओ सारी महीती बाहर लाओ लोख हितमा जे वाद छे ए लोकोसुदी पहुंचाड़ो जरूरी छे एटले आ काईदानू आ आचार सहीता नो आपने अभ्यास करि अच्छे मित्रो तमारो खुबकु वाभार थैंक यू